हेलो डियर स्टुडेंट्स गुड मॉर्णिंग कल आपने ए से ऐस तक लिखना चीखा था ठीक है देखिए कैसे लिखा था आपने ए ये स्मॉल सी बनाकर और ये स्मॉल स्टेंडिंग लाइन से इसको यह से जोइन कर दिया क्या बन गया ये ए और उसके बाद एक स्टेंडिंग लाइन और ये हाफ सरकल इसको जोइन कर दिया ये बन गया बी फिर ये आपका स्मॉल सी बीच की टू लाइन में हम सी लिखते हैं फिर रैड लाइन से ब्लू लाइन तक स्टेंडिंग लाइन और इधर ये हाफ सरकल जोइन कर दिया ये बन गया D इसके बाद ये C बनाकर इसमॉल सरकल जोइन किया E और ये स्टेंडिंग लाइन और यहां से नीचे ये खुमा दिया और इसको कट कर दिया ये बन गया F और फिश ब्लू लाइन से रड लाइन तक नीचे स्टेंडिंग लाइन और ये यहां तक इसको घुमाया और ये सरकल इससे जोइन कर दिया ये बन गया G और ये स्टेंडिंग लाइन और ये हमारा यहां से हाफ सरकल जहां तक ये बन गया H A B C D E F G H अब हम क्या सीखेंगे eye for ice cream यह blue line से blue line ताक small standing line उपर यह point यह बन गया eye फे blue line से नीचे red line ताक standing line और यहाँ से यह इस गुमा दिया यह बन गया हमारा j और यह हमाहरा eye standing line और यह small to slanting line ये बन गया K for kite और ये standing line red line से blue line तक L A, B, C, D E, F, G, H I, J, K, L ऐसे ही आपको नीचे लिखना है बिलकुल line में जैसे मैं हमने बताया है न उसी तरह से आपको line में लिखना है I, B, C, 2 lines में J, नीचे की 3 lines में K, उपर की 3 lines में L, B, उपर की 3 lines में Neat and clean line को touch करते हुए लिखेंगे और ये है आपका homework A to H A, B, C, D E, F G, H इतना आपको यहां लिखना है उसके पाद I, J, K, L ऐसे ही आपको यहां I लिखना है या J लिखना है या K और यहां पर L इस तरह से सुन्दर handwriting में आपको अपना homework complete करना है अपको यहां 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 यहां